हेलो दोस्तों, welcome back. कभी किसी से अनजाने में हुई गलती आगे जाके दूसरों को भी भारी पड़ सकती है, और अगर उस गलती से किसी पागल इंसान का दिल दुखा हो तो उसका अंजाम कितना बुरा हो सकता है, यही इस मूवी में दिखाया गया है। तो चलो इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। योशी एक सीनियर और एक्सपीरियंस डिटेक्टिव है। एक रात योशी को अजीब सपना आता है कि किसी सुनसान नमक की दलदल में वह लाल ड्रेस पहनी हुई एक औरत का पानी में सर डुबा के मर्डर करता है। भूकंप से उसका वह सपना टूट जाता है। उसे उस सपने का मतलब समझ में नहीं आता। योशी के साथ उसकी गर्लफ्रेंड मनामी भी रहती है। वह कभी-कभी उसके घर रहने आया करती है। उसके जाते ही योशी को पुलिस स्टेशन से फोन आता है कि वाटर फ्रंट पे एक लड़की की लाश मिली है। योशी वहां पहुंचता है। लड़की को देख के वह शॉक होता है क्योंकि वो वही लाल ड्रेस वाली लड़की होती है जो उसने रात को सपने में देखी थी। लड़की के मुंह से योशी को खारे पानी का अंश मिलता है, जिससे वह इस नतीजे पे पहुंचता है कि लड़की को कहीं खारे पानी में डुबा के या नदी किनारे फेंका गया है। तभी उसकी नज़र पास ही पानी के छोटे पॉन्ड पे जाती है। उसमें ओवरकोट का बटन पड़ा होता है। वह देख के वह शॉक होता है। योशी वह बटन बिना उठाए वहां से चला जाता है। लड़की की पहचान नहीं हो पाती। योशी के असिस्टेंट रॉबिन के समझ में नहीं आता कि लड़की को पहले खारे पानी में डुबा के फिर दूर कहीं नदी किनारे क्यों फेंका। यहाँ योशी घर में आके अपने ओवरकोट का बटन चेक करता है तो उसमें का एक बटन गायब होता है। तो अब घबर के योशी रात को फिर से क्राइम सीन जाता है और वहां पड़ा वह बटन उठा लेता है। तभी अचानक उस छोटे से पॉन्ड के पानी में अजीब तरह से लहरें उठने लगती है। उसे एहसास होता है कि कोई लाल कपड़े पहनी हुई औरत उसके आसपास है। काफी ढूंढने के बाद भी जब उसे वहां कोई दिखता नहीं तो योशी उसे अपना वहम समझता है। योशी कंफ्यूज होता है कि रात को उसने जो देखा वो सपना था या सच। क्या उसने सचमुच किसी लड़की का मर्डर किया है? मगर वह वैसा क्यों करेगा? तो दूसरे दिन वह उस बटन को फोरेंसिक लैब भेजता है। अब योशी उस लड़की की आइडेंटिटी ढूंढने में लग जाता है। लड़की के बॉडी पे मिले हुए फिंगरप्रिंट्स योशी के फिंगरप्रिंट्स से मैच होते हैं, मगर सभी यही समझते हैं कि इन्वेस्टिगेशन के दरमियान योशी ने शायद लापरवाही बरती होगी, इसलिए उसके फिंगरप्रिंट्स उस लड़की पे आए। तो कोई भी उस फिंगरप्रिंट्स को सीरियसली नहीं लेता, मगर योशी अंदर से शॉक होता है। अब योशी को लगता है कि उसने जो देखा वो शायद सच्चाई है। तो अब वह मॉर्ग में जाके लड़की को पहचानने की कोशिश करता है, क्योंकि बिना किसी पहचान और वजह के वो किसी अनजान लड़की का मर्डर क्यों करेगा। मगर लड़की को देखने के बाद भी उसे कुछ याद नहीं आता। उसे लगने लगता है कि कहीं उसे कोई मेंटल बीमारी तो नहीं हुई। रात को खाने के टेबल पे वो मनामी से कहता है कि पंद्रह साल पहले वह जब कावासाकी से ऑफिस जाने के लिए बोट फेरी लेता था, तब नहर के आसपास इतनी आबादी नहीं थी।
आज जब मैं वहां से गुजरता हूँ तो वह हिस्सा अजनबी लगता है, मानो मैं वहां से कभी गुजरा ही नहीं। मनामी उससे कहती है कि कुछ चीजें भूलना अच्छा होता है। उसकी बातों से योशी को लगने लगता है कि कहीं उसे भूलने की बीमारी तो नहीं हुई। तभी किसी हॉस्पिटल में डॉक्टर साकुरा हमें दिखाई देते हैं। साकुरा एनेस्थेटिस्ट है जो ऑपरेशन के दरमियान पेशेंट को एनेस्थेसिया देते हैं। वह पेशेंट की फाइल पढ़ रहे होते हैं, तभी हॉस्पिटल में उससे मिलने उसका लड़का जिमी आता है। साकुरा अपने लड़के के बर्ताव से बहुत चिंतित है। जिमी हाई स्कूल में पढ़ता है मगर गलत संगत में पड़ा है। वह साकुरा से कहता है कि उसे हंड्रेड खाली इंजेक्शन चाहिए क्योंकि उसने उसके दोस्तों को प्रॉमिस किया है। साकुरा समझ जाता है कि किसी ड्रग्स पार्टी के लिए उन्हें वो इंजेक्शन चाहिए। वो जिमी को इंजेक्शन देने से साफ मना करता है तो जिमी भी उसका बुरा नहीं मानता। वो साकुरा से कहता है कि उसने उन दोस्तों से पाँच लाख एन का कर्जा लिया है, उसके बदले उन्हें उसे इंजेक्शन देने हैं। उसकी बातें सुनकर साकुरा शौक होता है। अपने बिगड़ते बेटे को सुधारने का कोई भी रास्ता उसे नजर नहीं आता। फिर भी उसे रोकने के लिए वो जिमी से कहता है कि वह रात को उसे इंजेक्शन दे देगा, मगर रात को वह जिमी को नमक के फील्ड ले जाके उसे एनेस्थेसिया का इंजेक्शन देके बेहोश करता है और खारे पानी के टब में डुबो के मार देता है। दूसरे दिन योशी क्राइम सीन पे पहुंचता है। अब उसी तरीके से हुआ यह दूसरा मर्डर देख के उसे लगने लगता है कि कहीं ये सीरियल किलिंग का मामला तो नहीं। इस बार जिमी की पहचान उसके पॉकेट में पड़े आइडेंटिटी कार्ड से होती है। रॉबिन को लगता है कि दोनों मर्डर के मामले अलग है, मगर अंदर से योशी उसकी बात मानने को तैयार नहीं होता। योशी को फोरेंसिक रिपोर्ट से पता चलता है कि जिमी के शरीर में एनेस्थीसिया पाया गया है और उसका पिता साकुरा गायब है। तो अब बिना कुछ सोचे समझे योशी साकुरा को सीरियल किलर करार देता है, जिससे रॉबिन उस पर नाराज होता है। तभी ऑटोप्सी डॉक्टर योशी से कहते हैं कि पिछली बार जिस लड़की की लाश मिली थी उसे मारने के पहले शायद येलो कलर की रस्सी से बांधा गया था, क्योंकि उसके हाथ पैर पे पीले कलर के निशान पाए गए हैं। रात को योशी घर में खाना खा रहा होता है कि तभी उसकी नजर ऊपर लटक रहे पीले कलर की इलेक्ट्रिक वायर की ओर जाती है, जिसको तोड़ा गया है। अब योशी नमक के फील्ड जाता है तो वहां एक थैली में रखी पीले कलर की वायर उसे मिलती है। वो समझ नहीं पाता कि वो बिल्कुल उसी जगह कैसे आया जहां वो वायर की थैली पड़ी है। कि क्या थैली उसी ने फेंकी थी, मगर उसे कुछ याद नहीं आता। तभी वहां उसे डॉक्टर साकुरा दिखाई देता है। योशी को देख के साकुरा भागता है और पासी की बिल्डिंग की छत से नीचे कूदता है, मगर मरता नहीं, सिर्फ घायल होता है। योशी उसे पीटते हुए पूछता है कि क्या वही सीरियल किलर है? योशी उससे कहता है कि तुम्हारी वजह से मैं अपने आप को किलर समझने लगा, मगर साकुरा कुछ नहीं बोलता। तो अब साकुरा को अरेस्ट करके इंट्रोगेशन के लिए पुलिस स्टेशन लाया जाता है। साकुरा योशी से कहता है कि उसका लड़का बिगड़ते जा रहा था, मगर अपने लड़के की हत्या करने का ख्याल उसके दिमाग में कभी नहीं था। उस रात उसने न जाने क्या देखा जिसने उसके दिमाग पे कब्जा किया और उसी ने उसे जिमी को मारने के लिए उकसाया।
मगर उसने किसी लड़की को नहीं मारा। तो अब योशी उससे पूछता है कि उसने उसी तरीके को क्यों अपनाया जिस तरीके से पिछली बार उस लड़की का मर्डर किया गया था। मतलब इतनी दूर जाके खारे पानी में डुबो के मारना, यह लॉजिक में नहीं बैठता। साकुरा कहता है कि उसे उसके दिमाग ने वैसा करने का आदेश दिया था, तब वह उसके होशो हवास में नहीं था। अब योशी उस पर लड़की के मर्डर का आरोप भी रखता है। तभी साकुरा को वह लाल ड्रेस वाली लड़की दिखने लगती है। वह डरता है और अजीब बर्ताव करने लगता है। उसे मेंटल बीमार समझ के साइकेट्रिस्ट के यहाँ भेजा जाता है। रॉबिन योशी से कहता है कि मिली हुई येलो इलेक्ट्रिक वायर पुराने जमाने के घरों में इस्तेमाल की जाती थी, जिस तरह के घर में तुम रहते हो। रॉबिन की बातों से योशी को पता चलता है कि उसे उस पर शक हो रहा है। योशी उससे कहता है कि अगर मैं मर्डरर होता तो मैं वो सबूत लैब क्यों भेजता। रात को योशी के सपने में फिर से वह लाल ड्रेस वाली औरत आती है, जिससे वह डर के जाग जाता है। तो अब आसपास भी उसे वह औरत दिखने लगती है। वह औरत उससे डराने लगती है। वह उससे एक ही बात कहती है कि तुम मेरे पास क्यों नहीं आए। डरा हुआ योशी समझ नहीं पाता कि ये उसके दिमाग का वहम है या सच्चाई। अब योशी साइकेट्रिस्ट से मिलता है। साइकेट्रिस्ट योशी से कहता है कि केस में कुछ ज़्यादा ही इन्वॉल्व होने की वजह से उसे वह वहम हो रहे हैं। तभी वहां रखे एक पेशेंट को पैनिक अटैक आता है। साइकेट्रिस्ट योशी से कहता है कि हर इंसान ने अपने दिमाग के अंदर एक भूत बिठा के रखा है, मगर ये भूत हमेशा सच बोलता है। वह योशी से कहता है कि अगर तुमने तुम्हारे दिमाग के अंदर ऐसा कोई भूत छुपा के रखा है तो उसकी आवाज़ सुनो, वो क्या कह रहा है ये जानने की कोशिश करो, क्योंकि वो भूत हमारे बुरे करतूतों का नतीजा होता है। मगर योशी को लगता है कि उसके दिमाग में बसा भूत कहीं उससे बुरे काम तो नहीं करवा रहा। अब काम से रिलैक्स होने के लिए योशी मनामी के साथ कुछ दिन के लिए कहीं दूर जाने का प्लान बनाता है, मगर मनामी उससे कहती है कि उसे अकेला जाना चाहिए ताकि वो पिछला सब भुला के रिलैक्स हो सकता है। अब योशी कहीं बैठा होता है तो फिर से वह लाल ड्रेस वाली औरत वहां आती है और उससे कहती है कि वह हमेशा उसके साथ रहना चाहती है। योशी उससे पूछता है कि वह क्या चाहती है, तो उस पर वह उससे कहती है कि तुमने खारे पानी में डुबो के मेरा मर्डर किया, मगर योशी को वैसा कुछ याद नहीं आता। योशी समझ जाता है कि वह कहीं पे भी जाएगा तो उसके दिमाग में बसी वह औरत उसका पीछा नहीं छोड़ेगी। अब योशी की नजरों के सामने कुछ फ्लैशेस आते हैं जिसमें उसे दिखता है कि वह उस औरत को बाउल में सर डुबो के मार रहा है। एक पुरानी बिल्डिंग उसे दिखाई देती है। तो अब योशी इस राज को सुलझाने का फैसला करता है। योशी ये तो समझ जाता है कि हो ना हो उस लाल ड्रेस वाली औरत का उसके पास से कुछ तो कनेक्शन है। यहाँ शहर में किसी जगह एक ऑफिस में एक बिजनेसमैन जिसका नाम तकाशी है, अपनी वाइफ को डिवोर्स देके अपनी लेडी अकाउंटेंट यासुकी से शादी करने के चक्कर में है। मगर यासुकी न जाने क्यों खुश नहीं है। वह तकाशी के केबिन में होती है कि अचानक भूकंप आता है। तभी कोई चीज यासुकी के दिमाग में प्रवेश करती है तो वह हिप्नोटाइज होके समुंदर किनारे जाके खारे पानी से बहुत सारे कैन भर लेती है। रात को वह ऑफिस आके उन कैन का पानी टब में भर देती है। फिर किसी भारी चीज को तकाशी के सर पे मार के उसे अधमरा कर देती है। उसके बाद वो तकाशी को खारे पानी के टब में डुबो के मार देती है। फिर अपनी ही धुन में जब वह मिरर के सामने आती है तो हमें मिरर में वही लाल ड्रेस वाली औरत दिखाई देती है।
दूसरे दिन जब पुलिस को तकाशी के मर्डर की खबर मिलती है तो वह क्राइम सीन पे पहुंच जाती है। रॉबिन को अब योशी पे शक होने लगता है। ऊपर से योशी का फोन स्विच ऑफ आ रहा है। या योशी को याद आता है कि उसने फ्लैशेस में जो पुरानी बिल्डिंग देखी थी वह उस बिल्डिंग को पंद्रह साल पहले फेरी बोट से जाते हुए किनारे पे देखा करता था। तो अब वह सिटी सिविल डिपार्टमेंट में जाता है तो वहां के आदमी से उसे पता चलता है कि दरअसल वह बिल्डिंग एक पुराना मेंटल हॉस्पिटल था जो पिछले पचास साठ सालों से बंद है। वह बूढ़ा इंजीनियर योशी को यह भी बताता है कि सुनने में आया है कि वहां रखे मरीजों को पनिशमेंट के तौर पे खारे पानी से भरे बेसिन में सर डुबो के सफोकेट किया जाता था। वह सुन के योशी शॉक होता है। योशी को ढूंढते ढूंढते रॉबिन वहां पहुंच जाता है और उससे पूछता है कि कल रात वो कहाँ था, क्योंकि उसे शक है कि तकाशी का मर्डर योशी ने किया है, क्योंकि तकाशी का मर्डर उसी सीरियल किलिंग का हिस्सा लग रहा है। मगर जब योशी उसे ठीक तरह से जवाब नहीं देता तो उनमें बहस और हाथापाई होती है। तभी एक इंस्पेक्टर आके उन दोनों से कहता है कि उनके पास तकाशी के मर्डर का आई विटनेस है। उस विटनेस ने तकाशी के अकाउंटेंट यासुकी को रात के दस बजे ऑफिस से बाहर निकलते हुए देखा था और यासुकी कल रात से गायब है। तभी पहले मर्डर हुए उस लड़की की पहचान भी होती है। तो योशी और रॉबिन उस लड़की के यानी रिको के घर पहुंचते हैं। रिको की मां उन्हें बताती है कि रिको एक आवारा लड़के के प्यार में पागल थी। तभी रिको का वह बॉयफ्रेंड जेकब रिको की मां से पैसे मांगने आता है, मगर पुलिस को देख के वो भागने लगता है। योशी उस जेकब नाम के लड़के को पकड़ लेता है। पुलिस को छानबीन से जेकब के ट्रक में रिको के कुछ बाल और येलो कलर का रोप भी मिलता है। जेकब के ओवरकोट का एक बटन भी मिसिंग होता है जो योशी को पॉन्ड में मिले हुए बटन से मैच होता है। जेकब भी पुलिस को यही बयान देता है कि उसने न जाने कैसे रिको का मर्डर किया। रात को योशी जब घर में आता है तो फिर से वह लाल ड्रेस वाली औरत उसके सामने आती है। योशी उसे रिको समझ के उससे कहता है कि अब तुम्हें क्या चाहिए, तुम्हारा कातिल भी पकड़ा गया है। मगर अब जब वह औरत के करीब जाता है तो उसे पता चलता है कि वह रिको नहीं कोई और है, जिससे योशी डर जाता है क्योंकि अब उस औरत का चेहरा पूरी तरह बदल गया है। तभी योशी को याद आता है कि वो वही औरत है जिसे वो पंद्रह साल पहले फेरी बोट से ट्रैवल करते हुए उस पुराने मेंटल हॉस्पिटल की खिड़की में देखा करता था। वह औरत योशी से कहती है कि तुम रोज मुझे देखा करते थे, फिर भी तुमने मुझे इग्नोर किया और दूसरों की तरह मुझे वही अकेला छोड़ दिया। योशी अब डर के उससे पूछता है कि आखिर वो क्या चाहती है। अब उस पागल औरत का आत्मा योशी से कहता है कि सालों से मैं तुम जैसे किसी का इंतजार करती रही जो आएगा और मुझे मुक्ति दिलाएगा, मगर तुमने मुझे अनदेखा किया, बिल्कुल वैसे ही जैसे साठ साल पहले मुझे खारे पानी में टॉर्चर करने के बाद मरा हुआ समझ के उस बिल्डिंग में छोड़ के वो सब लोग भूल गए, जैसे मैं कभी इस दुनिया में थी ही नहीं, जिसका बदला लेने के लिए मैं वैसे ही लोगों के दिमाग पे कब्जा करके उनके उस चहितों को उन्हीं के हाथ से मार डाला। जो मुझे इग्नोर करके भूलेगा वो यही भुगतेगा। अब योशी को छानबीन से पता चलता है कि जेकब, डॉक्टर साकुरा और यासुकी यह तीनों उसी फेरी बोट से उस मेंटल हॉस्पिटल के पास से गुजरते थे। उन्होंने भी उस औरत को देखा होगा मगर इग्नोर किया होगा, जिसकी वजह से उस औरत की आत्मा ने इन तीनों के चहितों को मार डाला।
रॉबिन को योशी की बातों पर विश्वास नहीं होता कि किसी पागल औरत की आत्मा यह सब कर रही है। अब योशी को डर लगने लगता है कि कहीं उसके हाथों मनामी का मर्डर ना हो जाए, तो वह उसे ज़बरदस्ती शहर के बाहर अकेला भेज देता है। अब जब वह उस नमक के फील्ड में आता है तो वहाँ उसे यासुकी दिखती है। यासुकी से उसे पता चलता है कि उसे भी वह लाल ड्रेस वाली औरत दिखाई देती थी। उसी ने उसके दिमाग पे कब्जा किया, जिसकी वजह से यासुकी के हाथों से तकाशी का मर्डर हुआ। यासुकी योशी से कहती है कि उस औरत का एक ही दुख था, लोग उसे देखते हैं मगर उसे इग्नोर करते हैं, कोई उसे नोटिस नहीं करता। तो वह औरत उन्हीं लोगों को मारती है जो अपने पे प्यार करने वाले लोगों को उनके प्यार को इग्नोर करते हैं, उनके प्यार को कीमत नहीं देते। यासुकी कहती है, मैं तकाशी से प्यार करती थी मगर उसके लिए मैं एक इस्तेमाल करने की चीज़ थी। योशी को याद आता है कि डॉक्टर साकुरा भी अपने बेटे से प्यार करता था, मगर उसके बेटे के दिल में अपने बाप के प्यार की कोई कीमत नहीं थी। वही बात रिको के साथ थी। वो आवारा जेकब से प्यार करती थी मगर वह सिर्फ उसे पैसे के लिए इस्तेमाल किया करता था। मतलब उस औरत की आत्मा उसके हिसाब से इंसाफ कर रही थी। योशी ये बात अपने साइकेट्रिस्ट को बताता है, जिससे वह भी डिस्टर्ब होता है क्योंकि वह लाल ड्रेस वाली औरत उसके वाइफ को भी दिखाई देती है। अब योशी उस पुराने मेंटल हॉस्पिटल जाता है। जब वह उस खिड़की के पास जाता है तो वहाँ उसे वह औरत दिखाई देती है। वह योशी से कहती है कि आखिर तुम आ ही गए, मगर तुमने देर कर दी, फिर भी मैं तुम्हें माफ़ कर देती हूँ। इतना कह के वह गायब हो जाती है। खिड़की के नीचे योशी को उस औरत की अस्थियां पड़ी दिखती है। अब जब योशी अपने घर आता है तो उसे अलमारी पे रखा खारे पानी का पुराना कैन दिखाई देता है और दूसरे कमरे में मनामी का कंकाल पड़ा होता है। मतलब योशी ने मनामी को छह महीने पहले ही खारे पानी में डुबो के मार दिया था। जो मनामी हमें उसके आसपास दिखाई देती थी वो तो उसकी इमेजिनेशन थी। वह देख के योशी को याद आता है कि उस औरत ने उसके दिमाग पे कब्जा किया था और उसे सच्चाई से दूर रखा। मनामी की आत्मा योशी से कहती है कि मैं तुमसे नफरत नहीं करती, क्योंकि जो कुछ हुआ उसमें तुम्हारी नहीं मेरी गलती थी। जब मैं जिंदा थी तुम्हें और तुम्हारे प्यार को इग्नोर करती रही, जिसकी सज़ा मुझे मिली। अब जब योशी गन से खुद को मारने जाता है तो मनामी उसे रोकती है और कहती है कि चूंकि उसे अब सच्चाई पता चली है तो बेहतर है वो उसे भूल जाए, उसके सामने उसका फ्यूचर पड़ा है। इतना कह के मनामी चली जाती है। अब योशी मनामी की अस्थियां एक बैग में भरता है और उस पुराने मेंटल हॉस्पिटल की तरफ जाता है। तो यहाँ रॉबिन योशी के ऊपर के शक को लेके उसके घर पहुंचता है और उसके घर की तलाशी लेने लगता है। तभी हमें उस लाल ड्रेस वाली औरत की आत्मा दिखाई देती है। वो रॉबिन को वहां पड़े खारे पानी के बाउल में डुबो देती है। यहाँ योशी उस पुराने मेंटल हॉस्पिटल में पड़ी उस औरत की अस्थियां भी बैग में भर देता है और उन्हें विसर्जित करने समुंदर की ओर निकल पड़ता है। मगर हमें उस औरत की आवाज़ सुनाई पड़ती है, तुम्हारे इग्नोरेंस की वजह से मेरी मौत हुई, अब तुम सबको भी मरना होगा। मतलब उस लाल ड्रेस वाली औरत की आत्मा को शांति नहीं मिली थी। वो कहते हैं ना, इंसान मर जाता है मगर बदला कभी नहीं मरता। मूवी यहाँ ख़त्म होती है। दोस्तों, अगर आपको यह एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर देना, हमारा हौसला बढ़ाना। फिर मिलेंगे नई मूवी के साथ। Thanks for watching.